Hello everyone, I hope you are very joyful. आज का स्टोरी है बीइंग सेफ, इसका अर्थ होता है सुरक्षित रहो, ठीक है। आज का जो स्टोरी है, इस स्टोरी में हम आपको क्या एक्सप्लेन करने वाले हैं, सबसे पहले वो जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपका हम समय ले रहे हैं तो हम आपको कुछ वैल्यूएबल चीज़ें देने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं इसमें ग्रामर भी आपको एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ, सेंटेंस को ट्रांसलेट करने के लिए भी बताने वाला हूँ कि कैसे ट्रांसलेट करके पढ़ना है उसे और कैसे समझना है, और फिर कैसे आप इसे प्रैक्टिस में ला सकते हैं, और आपको रीडिंग भी सिखाऊंगा कि आप किस वर्ड्स को कैसे पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए आज का स्टोरी शुरू करते हैं और पढ़ करके समझते हैं। तो यहाँ पे लाइन लिखी हुई है you must make sure. Must का प्रयोग क्यों किया गया है, ये है ग्रामर। मस्ट जो है ना एक मॉडल वर्ब है, ठीक है, और यहाँ पे इसका प्रयोग इसलिए किया गया है क्योंकि अवश्य दिखाना है। जब भी आप किसी चीज़ में अवश्य लगाना चाहते हैं कि आपको अवश्य खाना चाहिए, ठीक है, तो आप ईट, अब जब भी बोलेंगे तो आप वहाँ पे मस्ट का प्रयोग करेंगे, ठीक है। यू मस्ट हैव ईट, आपको अवश्य खाना चाहिए, ठीक है। तो यू मस्ट मेक श्योर, आपको हमेशा यानी आपको अवश्य ही ध्यान रखना चाहिए, you, you are safe. You are safe मतलब आप सेफ हैं, आप सुरक्षित हैं, उसका आपको अवश्य ही ध्यान रखना चाहिए। कब? वाइल, वाइल का अर्थ होता है जब, प्लेइंग और, और मतलब या, doing some other activities, activities मतलब काम, ठीक है, या आप कोई भी काम कर रहे हैं, या तो आप खेल रहे हैं कुछ भी, या आप कुछ कर रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं, तो उस वक्त आपको ध्यान रखना है कि आप सेफ हैं या नहीं, सुरक्षित हैं या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं इस स्टोरी के और समझते हैं। वंस यानी एक बार की बात है, there was a little girl, there was, देखिए यहाँ पे there was a little girl, एक यहाँ पे देयर का जो देयर को एज ए सब्जेक्ट प्रयोग किया गया है, तो देयर का मतलब कुछ भी नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। वाज अ गर्ल, ठीक है, लिटिल गर्ल मतलब एक छोटी सी लड़की थी, एक छोटी सी लड़की, अ लिटिल गर्ल छोटी सी लड़की थी। नेम्ड मतलब उसका नाम क्या था, नाम था नैन्सी। क्या नाम था? Nancy. She lived in a big joint family, joint family मतलब सब लोग साथ में रहते थे। कहाँ में रहते थे? शी लिव्ड, वो रहती थी एक बड़े परिवार में जो कि एक ज्वाइंट फैमिली थी। द फैमिली कंसिस्टेड, जो फैमिली कंसिस्टेड का अर्थ होता है शामिल, ठीक है। द फैमिली यानी फैमिली में शामिल कौन कौन लोग हैं? Of grandfather, grandmother, uncles, aunts and many cousins, ठीक है, ये है कजन। कजन का मतलब होता है उसके चचेरा चचेरे जो भाई बहन हैं वो सभी, यानी उसके दादा भी हैं, दादी भी हैं, चाचा भी हैं, चाची भी हैं और कजन्स भी, सब मिला करके एक परिवार, इसलिए तो बड़ी परिवार है ना।
सम ऑफ हर कजन्स, कह रहा है कि सम ऑफ मतलब उसके कजन्स में, हर कजन्स मतलब उसके कुछ कजन्स, वर एल्डर, वो जो लड़की है नैन्सी उसमें से उसके जो कजन है कुछ बड़ा है, एल्डर बड़े हैं, टू हर उस लड़की से नैन्सी से, others were younger than she. इसका मतलब समझिए, इसका मतलब ये है कि सी मतलब नैन्सी से कुछ छोटी भी है, यंगर का मतलब छोटी, कुछ बड़े हैं तो कुछ छोटे हैं। Nancy also had many friends in her school. क्या है कि नैन्सी, यहाँ पे ऑल्सो लगा हुआ है, ऑल्सो नैन्सी के पास many friends, had many friends in her school, उसके स्कूल में कई दोस्त भी थे। यहाँ पे हैड का प्रयोग हुआ है क्योंकि ये ग्रामर है, ठीक है। She was a very cheerful, वो बहुत ही चीयरफुल एंड इंटेलिजेंट गर्ल है, यानी वह जो लड़की है बहुत ही चीयरफुल है। चीयरफुल का मतलब जानते हैं आप, ठीक है, यदि जानते हैं तो लिखिए सबसे पहले चीयरफुल का क्या मतलब है कमेंट में, ठीक है, हम बताते हैं आपको। चलिए हम मान लेते हैं कि आपने लिख दिया है। चीयरफुल का मतलब होता है हंसमुख। क्या होता है? हंसमुख। इंटेलिजेंट तो हर कोई जानता है कि आप भी इस वर्ड को बहुत अच्छे से परिचित हैं, तो बहुत ही चीयरफुल है, हंसमुख लड़की है और इंटेलिजेंट भी है। वन डे, एक दिन, हर पेरेंट, हर पेरेंट मीन्स उस लड़की की, नैन्सी की जो माता पिता हैं वो, her parents decided to send her to a boarding school, ठीक है, जिसमें बोर्ड का एग्जाम होता है। जैसे हमारे यहाँ दसवीं के जो एग्जाम होता है वो बोर्डिंग एग्जाम है, बोर्ड का एग्जाम है, ठीक है, फाइनल एग्जाम जिसको कहते हैं, जिसका जो नंबर्स होते हैं वो बहुत मायने रखता है, ठीक है, जीवन के लिए, इन कैरियर के लिए। इन शिमला, कहाँ भेजना चाहता है? शिमला में, ठीक है, शिमला भेजना चाहता है इसके जो पेरेंट्स हैं, ठीक है, किसको? नैन्सी को। They wanted her to learn extra, ये देखिए ये एक्स्ट्रा करिकुलर, ठीक है, यानी इसका मतलब ये है कि जो हमको काम रोज करना है वो तो करना ही करना है, लेकिन कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा भी सीखनी है। जैसे आप, आप अपना सब्जेक्ट पढ़ते हैं, जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सारे पढ़ते हैं अपने सिलेबस का, लेकिन आप एक्स्ट्रा काम क्या कर रहे हैं, इंग्लिश स्पोकन सीख रहे हैं, जो कि आपको करियर के लिए बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आज के ज़माने में जिसको भी रोज़गार चाहिए, उसको अगर रोज़गार चाहिए तो रोज़गार के लिए इंग्लिश सीखना ज़रूरी है, ठीक है। इसीलिए आपको एक्स्ट्रा, आप क्या कर रहे हैं, एक्स्ट्रा काम करें, एक्स्ट्रा चीज़ें सीख रहे हैं, जो कि इंग्लिश स्पीकिंग है, इंग्लिश को आप समझना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, ये बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है।
तो ये है आपके लिए एक्स्ट्रा चीज़ें। एक्टिविटीज, एक्टिविटीज मतलब काम, अलग से कुछ काम करना चाहिए, जैसे आप खेलना भी कर सकते हैं या बहुत सारे काम हैं, ठीक है, अलग से किताबें पढ़ सकते हैं। तो एक्स्ट्रा चीज़ें इसे करवाना था, किसे, नैन्सी से करवाना था उसकी माता पिता को, ठीक है, ताकि उसको बेहतर कर सके। बोर्ड का तो एग्जाम्स के लिए तो पढ़ना ही पढ़ना था, लेकिन उसको और भी चीज़ें करना है, तो उसके लिए इसे शिमला भेजना चाहते हैं। एंड ऑल्सो स्टडी वेल, और ये भी ध्यान रखता है, रख रहा है कि इसकी जो पढ़ाई हो वो अच्छे से हो, ठीक है, इसीलिए उसे शिमला भेजना चाहते हैं ये लोग। Nancy was very excited, Nancy बहुत उत्साहित थी। एक्साइटेड मीन्स बहुत उत्साहित थी, बहुत उत्साहित, उत्साहित थी अबाउट द बोर्डिंग स्कूल, किसके लेकर के, किसके बारे में, तो अबाउट यानी के बारे में, ठीक है। तो बोर्डिंग स्कूल के बारे में जानकर उसे बहुत एक्साइटेड है कि मैं बोर्डिंग स्कूल जाने वाला हूँ या जाने वाली हूँ। सी रिक्वेस्टेड, रिक्वेस्टेड मतलब विनती किया, प्रार्थना किया, हर पेरेंट, हर पेरेंट मतलब अपनी माता पिता से रिक्वेस्ट किया, विनती किया, to throw a big, throw a big party so, so that she might bid, bid इस वर्ड को समझिए, bid good bye to all her friends, इसका अर्थ होता है बोलना, ठीक है, यानी बोली। तो ये कह रही है कि ये बहुत एक्साइटेड है शिमला जाने के लिए, तो अपने पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करती है कि आप एक बड़ा सा पार्टी रखो, ठीक है, एक बड़ा सा party, throw a big party, और जिसमें कि इसमें संभावना, यहाँ पे my, M I G H my, तो इसका जो प्रयोग करते हैं संभावना दिखाने के लिए करते हैं, ठीक है। तो संभा-, संभावना दिखाने के लिए कह रहा है या कह रही है भविष्य में ऐसा बोलने वाला है कुछ समय बाद, तो वो कह रही है कि हम बोल सके उसे, क्या गुड बाय बोल सके अपने दोस्तों को, टू ऑल हर फ्रेंड्स, जितने भी उसके दोस्त हैं सबको गुड बाय कर सके, इसीलिए उसे पार्टी रखना चाहिए उसके माता पिता को, ऐसा नैन्सी ने कहा। इस चीज़ के लिए रिक्वेस्ट की, कोई ज़बरदस्ती नहीं किया, ठीक है। Everybody was very excited, everybody मतलब प्रत्येक लोग बहुत उत्साहित थे, ठीक है, अबाउट द पार्टी, उस पार्टी को लेकर के। Invitations were sent and the food menu was decided, यानी सभी को निमंत्रण मिल गया है। इनविटेशन का मतलब ही होता है निमंत्रण देना, सभी को निमंत्रण मिल गया है। निमंत्रण मिलने के बाद फूड मेन्यू का मतलब होता है खाने में क्या-क्या खिलाया जाएगा, वो भी डिसाइड किया गया है, निर्णय लिया गया है कि क्या खिलाने वाले हैं। नैन्सीज, यहाँ पे कोमा है और इसको अपोस्ट्रोफी एस कहते हैं, ठीक है, इसका मतलब भी का के ही होता है, ठीक है, ये भी एक ग्रामर हो गया यहाँ पे आपका। फेवरेट मतलब पसंदीदा, फेवरेट। स्नैक्स वर इंक्लूडेड, उसके जो फेवरेट स्नैक्स था यानी भोजन था उसे इंक्लूड किया गया है, ठीक है। किसकी है?
फेवरेट, तो नैन्सी के फेवरेट जो भी पसंदीदा था उन सभी को भी मेन्यू में इंक्लूड किया गया है। इन द मेन्यू यानी मेन्यू में नैन्सी के पसंद का सारी चीज़ें इंक्लूड की गई है। नैन्सी को क्या-क्या चीज़ें पसंद है ये ध्यान रखिए। लाइक यानी लाइक यहाँ पे इसका मतलब होगा जैसे, ठीक है, pizza, burger, wafers, momos and sweets, sweets यानी मिठाइयाँ, ये सारी चीज़ें मेन्यू में इंक्लूड किया गया और ये सारी चीज़ें नैन्सी की पसंदीदा स्नैक्स है। ऑन द डे, ठीक है, उस दिन, ऑन द डे मतलब जिस दिन पार्टी रखा गया है, इसीलिए ऑन का प्रयोग किया गया है। On the day, on the day the party all the friends and Nancy's cousins, Nancy के कजन्स वर वेरी हैप्पी, ठीक है, सभी बहुत खुश थे। दे स्टार्टेड प्लेइंग अराउंड, वो लोग आसपास खेलने लगे। कजन्स है, कोई छोटा होगा कोई बड़ा होगा, तो वहाँ पे खेलने लगे। The knife that was use to cut the cake and the match box, match box यानी सलाई, ठीक है, that was use to light the candles were lying on the table, ठीक है, वो जो बच्चे थे वो लोग किन चीज़ों से खेलने लगे, तो वहाँ पे माचिस रखा हुआ था, किस चीज़ के लिए यूज किया गया था, तो कैंडल को जलाने के लिए यानी मोमबत्ती जलाने के लिए। और वहाँ पे नाइफ था यानी चाकू था, चाकू किस चीज़ के लिए था, तो केक काटने के लिए। वहीं पे टेबल पर पड़ा हुआ था, लिखा हुआ है लाइंग मतलब रखा हुआ था, ऑन द टेबल, टेबल पर रखा हुआ था, ठीक है। और बच्चे उसी दोनों को लेकर, यानी कोई माचिस को लेकर खेलने लगा, कोई चाकू से खेलने लगा। The children decided to play with the knife, बच्चों ने निर्णय लिया कि हम किससे खेलेंगे, विद द नाइफ मतलब चाकू से। The match box and the candles, और मैच बॉक्स भी यानी माचिस भी, ठीक है, यानी सलाई भी, और कैंडल्स यानी मोमबत्तियां भी, इन सभी के साथ खेलना उसे अच्छा लगता था तो खेलने लगा, ठीक। While playing Nancy's best friend, ठीक है, वाइल मतलब जब, वाइल मतलब जब, जब नैन्सी की जो सबसे बेस्ट फ्रेंड थी, सबसे पसंदीदा मतलब उसको जो सबसे करीबी फ्रेंड था वो खेल रही थी, जिसका नाम है Reema, got a cut, cut मतलब उसको कट लग गया, चाकू से जानते हैं ना, कट लग गया। ऑन हर आर्म्स, आर्म्स मतलब समझते ही आर्म्स, आर्म्स से बाह, वहां पर उसको लग गया। Rima's arm started bleeding, bleeding मतलब उनके बाह से खून बहने लगा। And she started crying out, crying out मतलब जोर जोर से वो चिल्लाने लगे। अ लॉट।
On the other, on the other hand, करेगा ऑन द अदर मतलब दूसरे हाथ में, ठीक है, Nancy's cousin lit a match stick and threw it on the gift. क्या हुआ? कह कि दूसरी तरफ देखिए, एक तरफ तो इधर ये घटना घट गई है, ठीक है, एक तरफ तो ये घटना घट गई है, दूसरी तरफ नैन्सी के जो कजन थे, अब यहाँ पे देखिए लिटिल, लिटिल का अर्थ होता है जगमगाता हुआ या चमकीला, ठीक है, जैसे जो हम तिल्ली को जलाते हैं तो तिल्ली क्या, तिल्ली क्या होती है, उसमें रोशनी निकलती है तो जगमगाने लगता है, ठीक है। तो उसके पास मैच स्टिक था। मैच स्टिक क्या समझ सकते हैं कि जैसे कि आप ले-, आप लोग देखे होंगे कि माचिस का जो तिल्ली होता है उसको मैच स्टिक कहते हैं। जैसे उसको, उसको जलाएंगे तो जलने लगता है, जलने के बाद वो रोशनी देता है, यानी चमकने लगता है, ठीक है। उसी को वो जला करके and threw it on the gift, उसने क्या किया, वो गिफ्ट पर फेंक दिया, यानी माचिस की तिल्ली को जला करके गिफ्ट पर फेंक दिया। सून मतलब जल्द ही, देयर वाज पैनिक, पैनिक मतलब था घबराहट, क्योंकि आग लगी है तो सभी जगह क्या हो गया है, घबराहट हो गई, सब लोगों में घबराहट आ गया। A lovely party spot soon got converted मतलब बदल गया, किसमें, इनटू एन एक्सीडेंट। इतनी अच्छी पार्टी किसमें बदल गया, एक एक्सीडेंट में तुरंत ही बदल गया। The fire brigade was called in, यानी फायर ब्रिगेड को बुलाया गया था। The doctor was sent for, ठीक है, और उसके लिए डॉक्टर को भी भेजा गया था, किसके लिए, तो इलाज करने के लिए। सून जल्द ही everybody started taking care of the situation, जल्द ही सभी लोग, प्रत्येक लोग स्टार्ट कर दिया, क्या चीज़, सभी का देखभाल करना शुरू कर दिया और उस सिचुएशन को कंट्रोल करना शुरू कर दिया। सिचुएशन यानी स्थिति, जो गंभीर स्थिति बन गई है उसको। Reema was given first aid, aid का मतलब होता है सहायता, ठीक है, एड का मतलब यानी रीमा को सबसे पहले सहायता मिला था। The fire was put out, ये क्या है, यहाँ पे देखिए ग्रामर आया, क्या है, तो ये है एक फ्रेजल वर्ब। पुट आउट मतलब होता है बुझाना, ठीक है, बुझाया। But Nancy learned a very big lesson in life, जीवन के एक बहुत बड़ा लेसन यहाँ पे नैन्सी ने सीखा। क्या सीखी, it is very important to be safe, करा कि ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हमें सुरक्षित रहना चाहिए। यहाँ पे मॉरल है, मॉरल क्या है, तो मॉरल है कि no matter where you are, करा कि मैंने नहीं रखता कि तुम कहाँ हो, where you are always be sure to be safe. आप इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि आप सेफ हैं या नहीं हैं। That's all, thank you so much.